रितुमोहन को सब्सक्राइब करें, बेल आइकोन को क्लिक करें, न्यू वीडियो नॉटिफिकेशन के लिए नारेल भे पंजीरी नारेलखुएः पंजीरी से लिया है 200 ग्राम कोया 400 ग्राम अप्रॉक्समेटली चीनी 200 ग्राम मखाने मेलन ग्री 200 ग्राम 200 ग्राम ग्रेट नारियल अब हम आगे का प्रोजिजिजर स्टार्ट करते हैं अदिणये qa आए हमरी चंपके kaka incompet खाला Branch आए हम्रामकों दुम घ्राम का काई कैसे का आए है अपाल ह्थम्छब, आए हम मदेश पाला, आए हमंके आए हम ध्राजिद पाला, खाला, आए हम्ल अखान हीए है हम गरी को फ्राइ कर लेते हैं नारिल को भून लेते हैं इस हमने सिम कर रुखिए हमारा नारिल अच्छे से भून गया है अब हम में खानों को पीष लेते हैं थोड़ा थो आप बागी कभी आजीक उट लेंगे चीनी गाम पाउडर बना लेंगे चीनी गाम ने पाउडर बना लिया है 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 हम खोए को थोड़ा सा बून लेते हैं हुआ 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 है तीन-चार मिनिट तक हमने खोए को पूल लिया है अब इसके अंदर हम सब इंग्रेडेंस डालेंगे क्रश्ट मखाने गिरी गिटिन आ रिया है अब इसके अंदर चीनी एट करेंगे है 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 अब इसको जब तक चलाएंगे अब तक एक सार नहीं हो जाएगा पिर हम इसको चेक करेंगे कि यह जमने वाली कंसिस्टेंसी का हुआ या नहीं हम इसको जब तक रखेंगे जब तक रखेंगे कि जबने वाली कंसिस्टेंसी का नहीं हो जाता हुआ है कि थोड़ा सा निकाल के देख लेते हैं अब कुछ ही देर हुए है पर यह सेट होने लगी है ठंडी होके बिर्कुल सेट हो जाएगी है मारी पंजीरी यह प्लेट मैंने पहले ग्रीसिंग कर लिए थी 40-45 मिनट में हमारी पंजीरी जमके रेडी हो जाएगी उससे पहले हम जब यह थोड़ी से जम जाएगी तब हम इसके पीसिस को काट लेंगे हमारी पंजीरी थोड़ी से जम गई है अब इसको कट कर लेते हैं अब कर लेते हैं झाल झाल अब ही थोड़ी गरब है जब ठंडी हो जाएगी तो बिल्कुल जम जाएगी है बहुत ही अच्छी है हमारी नारेल खोया पंजीरी बनी है आप इसको नारेल खोया पाग भी बोल सकते हैं आप इसे बनाईए खाये और अपने व्यूस मेरे साथ बिलो इंदा कमेंट बोंग जरूर शेयर करिये आप मझे फॉर्वार सब्सक्राइब पर सकते हैं मिल से भी लिंक पर चो कि मैंने दिया है इंदिस्क्रिप्शन बोक्स में प्लीज हिट लाइक, कमेंट अंचेयर और स्टे तुन्ड फोर मोर वेगेटरियन रेसिपीस, व्लोग्स और माई शॉपिंग थैंक्स वर वाचिंग डेसिंग्स तो अलब यू